हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study 5.6 में। आज हम लोग सीखेंगे bhinn ka ghatav. अभी तक हम लोग ने सीखा था दो भिन्न दी रहती थी, उनको घटाना पड़ता था, लेकिन आज के सवाल में आपको तीन भिन्न दी गई हुई हैं और इनको आपको घटाना है। तो सवाल आपको बड़ा दिख रहा है, तो यहाँ पर क्लास मल्टीप्लिकेशन अगर आप करेंगे तो आपका आंसर लेट आएगा और आपका आंसर गलत भी आ सकता है। तो ऐसे बड़े सवालों को सॉल्व करने के लिए आपको LCM method के द्वारा सवाल को सॉल्व किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए three by four minus one by two minus एक बटे दस आपको लिखा हुआ है, यानी तीन बटे चार माइनस एक बटे दो माइनस एक बटे दस लिखा हुआ है। ये कब घटेगा आप सभी लोगों को मालूम है, मैं आपको बता चुका हूँ। ये तभी घटेगा जब इसका हर जो होगा बराबर होगा। तो इसका हर देखिए बराबर नहीं है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर दस है। हमको इसको बराबर करना होगा। तो इसको बराबर करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, LCM निकालना पड़ेगा चार, दो और दस का। तो चलिए निकाल लेते हैं। यहाँ पर लिख लीजिए चार, यहाँ पर लिख लीजिए दो और यहाँ पर लिख लीजिए दस। अब आपको इनको LCM निकालना है तो सबसे छोटी वाली संख्या से भाग देना है। तो हम दो से भाग देंगे, चार में जो है दो से जब भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तो दो दूना चार होता है, ये कट जाएगा दो बार में। फिर दो से दो में भाग देंगे तो एक आ जाएगा, फिर दो से दस में भाग देंगे तो पाँच आ जाएगा, दो पंचे दस। अब आपको फिर से दो से काटना है क्योंकि यहाँ पर दो है। फिर जब दो से काटेंगे तो दो एक के दो हो जाएगा, यहाँ पर एक है तो एक लिख दीजिए, पाँच कटेगा नहीं तो पाँच को उसी तरह उतार लीजिए। अब फिर आपको क्या करना है, पाँच से इसमें भाग देना है। तो जब आप पाँच से भाग देंगे तो यहाँ पर देखिए एक पहले से एक लिख लीजिए, फिर यहाँ पर भी एक है तो पाँच एक के पाँच हो जाता है। जब भी आपका नीचे एक एक आ जाए तो समझ लीजिए आपका सवाल सॉल्व हो चुका है, ये वाला LCM. तो यहाँ पर आपको यही चीज़ बस लिखना है। तो यहाँ पर देखिए ये चीज़ जो है दो फिर दो फिर पाँच है, इसी को यहाँ पर लिख लेना है, दो फिर दो फिर पाँच। बीच में आपको क्या करना है, गुणे का चिन्ह लगा देना है। अब आपको ये देखने में दिख रहा है कि दो गुणे दो गुणे पाँच, यानी दो का गुणा दो में करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो दूना चार, चार का गुणा पाँच में करेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस। यही जो बीस आया है यही आपका चार दो और दस का क्या है, LCM है। इसी को हमें ज़रूरत थी। अब आप क्या करेंगे, एक बटे यानी एक बड़ी सी लाइन खींचेंगे जिसे हम लोग बटे बोलते हैं। यहाँ पर ये जो बीस आया है इसी को यहीं पर क्या करेंगे, लिख लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, चार का पहाड़ा पढ़ेंगे तब तक जब तक कि बीस नहीं आता। तो चार का चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस होता है ना, चार पंचे बीस होता है ना। तो यही जो चार पंचे बीस होता है ना, यही पाँच का गुणा तीन में करेंगे। क्या चार पंचे बीस होता है तो यही पाँच का गुणा जो है तीन में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह। उस पंद्रह को हम यहाँ पर लिख लेंगे। एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, अगर आपको यहाँ पर बीस आ गया है, अगर ये आप मान लीजिए बड़ी संख्या आ गई होती तो चार का आप पहाड़ा ना संख्या तक पहाड़ा आपको नहीं आता। आप क्या करेंगे, बीस यहाँ पर लिख लीजिएगा और चार से उसी में भाग दे दीजिएगा। तो चार पंचे कितना होता है बीस। यही जो पाँच ऊपर जो आपका भागफल आता है उसी का गुणा इसी में करके यहाँ पर लिख लेना होगा। तो देखिए पाँच आया है और पाँच का गुणा आप तीन में करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, उसी को आपको यहाँ पर लिख लेना होगा। फिर देखिए आपको दो का पहाड़ा पढ़ना है तब तक जब तक कि बीस नहीं आ जाता, या तो दो का पहाड़ा पढ़िए तब तक जब तक कि बीस नहीं आ जाता, या बीस में आप क्या करेंगे दो से भाग दे देंगे। जब बीस में दो से भाग देंगे तो दो एक के दो हो जाएगा जीरो, फिर ये जीरो नीचे उतार लेंगे, भाग नहीं जाएगा, जीरो बढ़ा देंगे। तो देखिए दो दहम में बीस होता है ना, यही जो दो दहम में बीस होता है जो आपका भागफल दस आया है, इसी का गुणा करना है किसमें, एक में। तो दस का गुणा जब आप एक में करेंगे तो दस एक के कितना होता है दस, यहाँ पर माइनस लगा है तो यहाँ पर आप माइनस लगा देंगे। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। ये जो मैं ये वाली चीज़ बता रहा हूँ नीचे भाग देने की, जब आपका यहाँ पर जो आप LCM निकालेंगे जैसे 200 आ जाता तो चार का पहाड़ा आप नहीं पढ़, आप पढ़ते 200 आपको नहीं आता पहाड़ा उतना। तो आपको इस तरीके से मैं बता रहा हूँ जिससे आपको कभी आगे चलकर कोई दिक्कत ना हो। अब यहाँ पर देखिए दस है, दस का पहाड़ा तब तक आपको पढ़ना है जब तक कि बीस नहीं आ जाता। तो ये सभी लोगों को मालूम है दस दूना कितना होता है बीस। यही जो दस दूना जो आप पढ़े हैं, दस दूना कितना होता है बीस। दस का पहाड़ा आप पढ़ेंगे दस इक्के दस, दस दूना कितना होता है बीस। यही जो दस दूना बीस होता है, दो का गुणा आपको एक में कर देना है तो दो एक के कितना होता है दो। यहाँ पर माइनस लगा है तो माइनस लगा देंगे। चाहिए तो आप इस तरह से कर लीजिए, बीस में जो है दस से भाग देंगे तो कितना आएगा, भागफल दो आएगा। वही जो भागफल दो आया उसी का गुणा इसमें करके यहाँ पर लिख लेना है तो दो एक के दो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, पंद्रह में से दस को घटाना है। जब पंद्रह में से आप दस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। फिर जब पंद्रह में से आप दस घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा। फिर पाँच में से दो जब आप घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तीन। चलिए मैं आपको इसको स्टेप वाइज करके बताता हूँ। पंद्रह में से दस आपने घटाया तो कितना आ गया आपका, पाँच आ जाएगा। यहाँ पर पाँच लिख दीजिए। आगे था माइनस दो तो माइनस दो लिख दीजिए, बटे में बीस है बटे में बीस लिख दीजिए। अब आप देख रहे हैं पाँच माइनस दो लिखा हुआ है बटे बीस, तो यहाँ पर पाँच में से जब दो घटाएंगे तो आपका आ जाएगा तीन, और यहाँ पर बटे में बीस है तो बटे बीस कर दीजिए। यही जो आया है तीन बटे बीस, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर कितना आया, तीन बटे बीस। तो आशा करता हूँ आपको ये सवाल बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। मैंने हर तरीके से इसमें समझाने की कोशिश किया। अगर आपको यह तरीका समझ में आया हो सवाल तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।